अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हमारा टॉपिक है सर्दी के मौसम का english. अगर आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो आपको जल्द अज जल्द पहुंच सके। तो चलो दोस्तों, अपने वीडियो के कर लेते हैं आगाज़। रोशन, रोशन की english होगी ब्राइट। जब मौसम खुशगवार और साफ़ सुथरा हो इसे हम ब्राइट मौसम कहते हैं, ब्राइट। सख्त सर्दी की english होगी फ्रीजिंग। दोस्तों, जब सर्दी इतनी ज़्यादा हो कि वजूद के या किसी चीज़ के कुछ हिस्से जम जाए या वजूद जम जाए, इसको english में फ्रीजिंग कहते हैं, फ्रीजिंग। गर्म मौसम को english में वार्म weather कहा जाता है, वार्म weather. सर्दी की english होगी कोल्ड, कोल्ड। बूंदाबांदी या हल्की फुल्की बारिश को english में ड्रिजलिंग कहते हैं, ड्रिजलिंग। ज़मीन का अपनी जगह से रिसना या ज़मीन का अपनी जगह से फिसलना या ज़मीन के कटाव को लैंडस्लाइडिंग कहते हैं, लैंडस्लाइड। नमी वाली धुंध को मिस्ट कहते हैं, मिस्ट। बर्फ़बारी को स्नोफॉल कहते हैं, स्नोफॉल। बर्फ़ानी तूफ़ान को स्नो स्टॉर्म कहते हैं, स्नो स्टॉर्म। बर्फ़ का भारी तूफ़ान को ब्लिज़र्ड कहते हैं, ब्लिज़र्ड। ठंडी हवा की english होगी ब्रीज़, ब्रीज़। घनी धुंध को english में डेंस फॉग कहा जाता है, डेंस फॉग। तूफ़ान को अंग्रेज़ी में स्टॉर्म कहते हैं, स्टॉर्म। तारीक को english में ग्लूमी कहते हैं, ग्लूमी। धुंध या गुबार को हेज़ कहते हैं, हेज़। बर्फ़ या मिट्टी का तूफ़ान को एवलांची कहते हैं, एवलांची। जब मौसम साफ़ सुथरा खुशगवार और सूरज खूब चमकता हो इसे सनी कहते हैं, सनी। बाज़ वक्त में मौसम ऐसा हो जाता है कि आधा सूरज चमकता और आधा बादलों में डूबा होता है, तो इस तरह मौसम की english होगी पार्टली क्लाउडी, पार्टली क्लाउडी। जब आसमान पर बादल हो इस मौसम को क्लाउडी weather कहा जाता है, क्लाउडी weather. जब बारिश बरस रही हो इस तरह मौसम को रेनी weather कहा जाता है, रेनी weather.
दोस्तों, उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह।